तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं ITI Machinist Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेस के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं ITI Machinist Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो यह कोर्स एक वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम का कोर्स है। तो इस कोर्स का जो ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ से लेकर दो वर्ष के बीच हो सकता है। तो यह एक ऐसा वोकेशनल ट्रेनिंग कोर्स है जिसमें मशीन ऑपरेशंस और मेंटेनेंस के बारे में स्टूडेंट को सिखाया जाता है। तो यह एक ऐसा कोर्स है जो स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल ओरिएंटेड स्किल्स को प्रोवाइड करता है जिन्हें वो मशीन रिलेटेड इंडस्ट्रीज में वो काम कर सकते हैं। इस कोर्स में मशीन्स के सही इस्तेमाल और मेंटेनेंस के लिए जो ट्रेनिंग होती है वो दी जाती है। इस कोर्स में जो मशीन टूल्स होते हैं जैसे कि lathe machine, milling machine, grinding machine और सीएनसी मशीन्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा जो मशीन्स होती हैं इनको सही तरीके से चलाने और मेंटेन करने की जो टेक्निक्स और जो स्किल्स होती हैं वो स्टूडेंट सीखता है। इसके साथ ही स्टूडेंट्स को मशीन पार्ट्स, मैकेनिज्म्स और मशीन सेफ्टी का भी ज्ञान दिया जाता है। इसके साथ मेजरमेंट्स और जो बेसिक मशीनिंग टेक्निक्स होती हैं जैसे कि कटिंग, ड्रिलिंग और शेपिंग का भी स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग दी जाती है। तो थ्योरी के साथ साथ जो प्रैक्टिकल का वर्क होता है वो भी आपको काफ़ी अच्छे से इस कोर्स में आपको सिखाया जाता है। और अगर आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और अगर आप चाहो तो आप इस कोर्स को 12th की क्लास को पास करने के बाद भी दोस्तों आप कर सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप Machinist बन सकते हो, आप सीएनसी ऑपरेटर या प्रोग्रामर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो लेथ ऑपरेटर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप basic engineering concepts, workshop safety practices, measurement and metrology etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे ITI Machinist Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगे, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।